सब्सक्राइब करें मेरे इस यूट्यूब चैनल को और दबाएँ बेल आइकन, जिससे आप पाएँगे और महत्वपूर्ण एवं रोचक जानकारियाँ और मेरे सारे नए वीडियोस।
नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएँ मनोकामनाएँ पूरी हों। दोस्तों, आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूँगा और यहाँ पर आपकी जो क्वेरी है, पहले उसका आंसर देने के बाद ओवरऑल पाम रीडिंग पर आएँगे। तो यहाँ पर अभी आपका जो अकाउंटेंसी का जॉब है उसमें आप सेटिस्फेक्शन गेन नहीं कर पा रहे हैं और पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं और उसमें भी सफलता मिलते मिलते आपको रह जा रहा है। इन सभी कारणों से तनाव भी है और आगे जॉब की क्या स्थिति है उस बारे में सबसे पहले बात करते हैं। तो सूर्य के क्षेत्र पर हम आए सबसे पहले, तो सूर्य पर हम देख सकेंगे कि सूर्य की जो रेखा है वो आपकी मजबूत है, उसमें बिल्कुल भी कमी नहीं है। और इतनी मजबूत सूर्य रेखा जब हो, जब मस्तिष्क रेखा के नीचे से ये प्रारंभ हो रही हो, तो यह साफ साफ दर्शाती है कि बड़ा पद, सम्मान व सरकारी नौकरी आपकी होगी। रीज़न इसके पीछे ये है कि यह कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा मेहनती और बहुत ज़्यादा यहाँ पर पराक्रम व्यक्तित्व वाले लोगों के हाथ में ही आती है और उन्हीं लोगों के हाथ में सूर्य रेखा लंबी होती है जो लोग बहुत ज़्यादा सक्षम इंसान होते हैं किसी भी तरह का पद संभालने के लिए, किसी भी तरह का बड़े स्तर का काम करने के लिए या सरकारी नौकरी युक्त होने के लिए। सरकारी नौकरी युक्त होने का सबसे बिगेस्ट बेनिफिट ये होता है कि इसमें सिक्योरिटी होता है और सूर्य रेखा सिक्योरिटी का कारक है कि ऐसे जातक की जो नीड है मार्केट में ज़्यादा होती है और ऐसे जातक के पास कभी काम की कमी नहीं होती। लेकिन इन सब के बावजूद यहाँ जो तकलीफ़ आ रही है वो ये है कि ये रेखाएं बीच बीच में आकर के इसको काट करके आगे बढ़ जा रही है और किसी भी तरीके से क्रॉस का साइन सूर्य के ऊपर अच्छा होता ही नहीं है। यह संघर्ष, बाधा, अड़चन और मुंह के पास निवाला आते रह जाना, यानी काम बनते बनते रह जाना, रुक जाना और अपनी योग्यताओं का पूरा लाभ ना उठा पाना, कई मरतबा बहुत ज़्यादा मेहनत या एफर्ट्स के बाद भी क्रेडिट रिवॉर्ड अवार्ड ना मिलना, ये सारे कॉम्बिनेशंस होते हैं। सिर्फ आप इसको अगर ठीक कर लेते हैं या इसके रिगार्डिंग रेमेडी करते हैं तो आप अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा सुकून, तरक्की, उन्नति और अंततः सफलता देख पाने में सक्षम रहेंगे। आप अपने काम में ही इतना बिजी हो जाएंगे कि फिर आपको ध्यान ही नहीं रहेगा कि लक है भी या नहीं, पिछले एफर्ट्स में सफलता मिली या भी नहीं। आप प्रेजेंट में ही इतना इन्वॉल्व हो जाएंगे कि बाकी सारी चिंता, तनाव या पुरानी बातें, तकलीफ़ें आपकी दूर हो जाएगी। तो वो सन रेमेडी आपको व्हाट्सएप पर शेयर कर दिया जाएगा। दूसरी बात यह है कि ये सूर्य के अंत में फिश सिंबल का साइन बनता दिखाई दे रहा है। इस तरीके का जब भी कॉम्बिनेशन आता है तो ऐसे जातक कुलदीपक होते हैं, यानी अपने घर परिवार में सबसे ज़्यादा खुशहाल, समृद्ध, प्रसिद्ध, धनवान, योग्यवान देखने को मिलते हैं।
यानी कुल समाज का काम आपके नाम के बलबूते पर भी हो पाएगा फ्यूचर में, ये उसकी निशानी है। और अंततः ये रेखा कहाँ गई या फिर ये आकृति किधर बन रही है? सूर्य और बुध पर्वत के बीच में। तो यह यशस्वी योग का भी निर्माण करती है कि सबसे आलीशान घर का सुख, अच्छा रहन सहन और बहुत ही रॉयल्टी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग आप अपने लाइफ में मेंटेन कर पाएंगे। दूसरा, संघर्ष के बाद ही सफलता मिलती है। तीसरा, लेखन कार्य बोलचाल की कला में माहिर होते हैं और इसीलिए आप जैसे जातक का जो वाक शक्ति होता है या जो लेखन कार्य होता है वो बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। और चौथा सबसे अंत और पॉजिटिव पॉइंट, ये बुधादित्य योग का निर्माण करता है, तो ज्ञान योग्यता बेकार जाती ही नहीं है। तो अंततः सफलता मिलेगी, थोड़ा सा पेशेंस और रखना है और पेशेंस की वैसे कमी भी नहीं है आपके अंदर, आपकी फिंगर की लेंथ लॉन्ग है, तो इस कंडीशन में धैर्य अच्छे खासे रूप से आप रख पा रहे हैं। अगर हम इसी के रिगार्डिंग और महत्वपूर्ण बात करें तो आपकी मस्तिष्क रेखा की लंबाई सबसे अच्छी है। जब हथेली के आर पर मस्तिष्क रेखा जाती है तो सीखने समझने बातों को याद रखने की योग्यता बढ़ जाती है। ग्रेस्पिंग स्किल अच्छा, मेमोरी शार्प होना और लर्निंग कैपेबिलिटी अच्छी होना, ये सारे कॉम्बिनेशन ग्रेट सक्सेस की निशानी होती है। एक तो ये कॉम्बिनेशन, दूसरा जो लक लाइन है उसका प्योर कनेक्शन लाइफ लाइन से है और लक लाइन सीधे सैटर्न से होते हुए जुपिटर को भी जा रही है। तो इसका सीधा तात्पर्य ये होता है कि मेहनत बेकार जाती नहीं, सफलता मिलती है। इसीलिए आपको बहुत जल्दी ही बहुत बड़े स्तर की सफलता मिलने जा रही है। और वो कब तक मिलेगी, इसका पूरा जो कंक्लूज़न पाम का आ जाए उसके बाद आपको एज भी जज कर दिया जाएगा कि कब आपकी सफलता होने वाली है। लेकिन यस, गवर्नमेंट जॉब के चांसेस अच्छे हैं, बस सन को थोड़ा और स्ट्रॉन्ग इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। दूसरा प्रश्न, शादी कब होगी? तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि लाइफ लाइन के पैरेलल जो सपोर्टिव लाइन है वो यहाँ पर आकर के बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पोजीशन में आ रही है और ये सभी समय एक ही बात को इंडिकेट कर रहा है, वो अप्रोक्सीमेटली 31 और 32 के मिड का पीरियड। इस पीरियड में आपकी मैरिज होगी और अरेंज मैरिज के चांसेस पूरे हैं और मैरिड लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। मैरिड लाइफ अच्छे होने का रीज़न पहली बात तो ये सपोर्टिव लाइन ही हो गई, क्योंकि जब ऐसी रेखा होती है तो पार्टनर का support, dedication, love, care, affections बढ़ता है। शुक्र की स्थिति अच्छी है तो लग्जरीज कंफर्ट बढ़ेगा। और लाइफ लाइन के पहले हम देख लें जुपिटर माउंट पे भी, तो जुपिटर माउंट पे भी हल्का फुल्का स्क्वायर ट्रायंगल ऐसा साइन आना शुरू हो रहे हैं। जैसे यहाँ पर हल्का सा स्क्वायर का साइन आ सकता है, ट्रायंगल का साइन तकरीबन बनता दिखाई दे रहा है। तो ये जो चिन्ह होते हैं ये पावर, पोजीशन, अथॉरिटी, सांसारिक, पारिवारिक या दाम्पत्य सुख को बढ़ा देने वाले होते हैं।
तो ये सारे साइन अभी डेवलप हो ही रहे हैं। और इधर की आड़ी रेखा मैरिज में थोड़ा डिले करती है, लेकिन मैरिड लाइफ बहुत ही पीसफुल एंड सक्सेसफुली रन करवाती है। अब इसमें सबसे मेन बात यह है कि आपकी अच्छी कैसे रहने वाली है। अगर हम देखें तो जब ये सपोर्टिव लाइन आ रही है तो बहुत सारे हर्डल एंड ट्रबल लाइफ के कम होते दिखाई देने लग रहे हैं। और जब भी ऐसी सपोर्टिव लाइन होती है तो जितनी भी स्ट्रेसफुल लाइन क्यों ना आ जाए, इन सब का अफेक्ट बहुत ही कम हो जाता है पार्टनर के सपोर्ट के कारण। तो ये कॉम्बिनेशन भी अच्छा है। और ऊपर से हम देखें माइंड लाइन के बारे में तो माइंड लाइन का भी जो फॉर्मेशन है वो बहुत ज़्यादा क्लीन और शार्प है। तो इसका सीधा मतलब यही है कि शादी के बाद पीस, हैप्पीनेस और सक्सेस, ये सारी चीज़ें लाइफ में ईजिली मेंटेन आपके हो जाने वाली रहेगी। तो अगेन मैरिड लाइफ इसमें अच्छा रहने वाला है। इसके बाद आपका कहना यह है कि आप अधिक सोचते हैं, तनाव में रहते हैं, तो उसके पीछे रीज़न फेलियर है। एक्चुअली आपका जो फर्स्ट फिंगर की लेंथ है वो लॉन्ग है थर्ड फिंगर के कंपैरिजन में, तो ये सेल्फ रिस्पेक्ट को ज़्यादा इंडिकेट करता है। और इस कंडीशन में कभी भी आप जैसे ज़्यादा किसी भी चीज़ से कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, लेकिन अपने ईगो या सेल्फ कॉन्फिडेंस या सेल्फ रिस्पेक्ट से कर ही नहीं सकते। तो इतनी अच्छी योग्यताओं होने के बावजूद भी इतने पास पास से फेल होना देखना बहुत ज़्यादा चिंता का कारण आपके लिए इसीलिए है। अगर आपके अंदर इतना सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं होता तो प्रॉब्लम ही नहीं होती। तो इसी कारण से फेलियर ने आपको कहीं ना कहीं डर, चिंता, भय, रिग्रेट, इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन, ये सारी चीज़ें दे दी हैं। यही रीज़न भी है कि इतनी सारी अभी हमको मंगल की भी रेखाएँ दिख रही हैं जो एक तरीके से unnecessary stress, thinking, over thinking, unwanted stress, pressure, anxieties, इन सबको दर्शा रही है। बाकी इन सब रेखाओं का कोई इतना नेगेटिव साइन होता ही नहीं है, कॉम्बिनेशन नहीं होता है नेगेटिव। तो यहाँ पर आपको अपने जुपिटर को सेटिस्फाइड करने की बहुत ज़रूरत है और ये जुपिटर सेटिस्फाइड होंगे नॉलेज गेन करने से, अपने लिए रिस्पेक्ट पैदा करने से, या धीरे धीरे लाइफ में अपने थॉट प्रोसेस को पॉजिटिव करने से। तो इस कंडीशन में जितना हो सके अपने एनवायरनमेंट के ऊपर ध्यान दीजिए। आपका पाम का स्ट्रक्चर रेक्टेंगुलर है और आप जैसे ज़्यादा तक जितना अच्छे एनवायरनमेंट में पॉजिटिव लोगों के बीच में प्रकृति के जितना निकट और डाउन टू अर्थ रहते हैं, उतना लाइफ में पीस, हैप्पीनेस होती है। किसी भी तरह की थकान, तनाव, कष्ट, परेशानी, ये सारी चीज़ों से मुक्ति मिलती है। तो कोई भी स्पिरिचुअल बुक भी आप यहाँ पर पढ़िए, सबसे अच्छी तो गीता ही है। उसको जब आप पढ़ेंगे तो जो भी चीज़ पढ़ेंगे तो हमेशा आप आपको एक नए तरह का आइडिया, नए तरह की थिंकिंग, नए तरह का पैटर्न शुरू हो पाएगा, जिससे ये सारे इश्यूज आपके सॉल्व हो पाएंगे। बाकी ये फर्स्ट फिंगर लॉन्ग होना बहुत अच्छा होता है। जितने भी लोग अभी तक पावर पोजीशन या अथॉरिटी या टॉप लेवल मैनेजमेंट में देखने को मिले हैं, सीईओ किसी कंपनी के, IAS, IPS, state level government job, सेंट्रल लेवल गवर्नमेंट जॉब, उन सब का फर्स्ट फिंगर ही यानी जुपिटर का फिंगर ही लॉन्ग पाया गया, क्योंकि जो जातक जिम्मेदारी नहीं ले सकते अपने जीवन में, जो जातक अपने लिए सीरियस नहीं है, जिन जातकों को अपने आप को हमेशा आकलन करते रहने की आदत नहीं है, वो सफल नहीं हो पाते। तो ये तीनों कॉम्बिनेशन आपके अंदर है तो अंततः आपको आपका डिज़ायर एम्बिशन फुलफिल होगा ही होगा। तो जैसे यहाँ पर आपको कहा कि होगा ही होगा, वो इसीलिए कहा क्योंकि अनुभव बताता है कि फर्स्ट फिंगर हमेशा अच्छा होता है, लेकिन आपका गोल वास्तव में बहुत बड़ा है, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, छोटे-छोटे बातों पर रिएक्ट कर रहे हैं, एकाग्रता की कमी कहीं ना कहीं आ रही है। तो कहीं ना कहीं आपका विज़न अच्छा है, लेकिन उसके लिए जो सीरियसनेस होनी चाहिए वो नहीं है, और सफलता ना मिलने का कहीं ना कहीं इनडायरेक्ट अफेक्ट ये पड़ गया है कि छोटी-छोटी बातों को लेकर के भी बैठने की आदत हो चुकी है। तो इन सारी चीज़ों में यही है कि अपने आप को बहुत ज़्यादा कूल काम करना, अपने इंटरेस्ट पैशन हॉबी को भी फॉलो करना और थोड़ा घर के बाहर निकलना, प्रकृति से जुड़ाव रखना। आप देख पाएंगे कि आप बहुत सरलता से सारी चीज़ कर पा रहे हैं अपने लाइफ में और कोई प्रॉब्लम भी ऐसे नहीं आ रही है। धन संपत्ति के रिगार्डिंग आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए अपने जीवन में। आपकी जो लक लाइन है बहुत अच्छी है और जुपिटर से कनेक्शन बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि सैटर्न हमको सेटिस्फेक्शन ही दे सकते हैं, लेकिन जुपिटर हमको बहुत बड़े स्तर तक लेकर के जा सकते हैं हर, हर विषय में, संतुष्टि में, खुशी में, काम में, सामाजिक स्तर में, धन या पद के स्तर में। तो ये कंफर्मेशन देते हैं कि यस, पैसा, धन संपत्ति, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी आपके जीवन में रहेगी। और अभी क्या है कि मरकरी लाइन भी धीरे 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 डेवलप होना शुरू ही हो रहा है, तो इसीलिए थोड़ा सा पेशेंस रखिए। आपकी सूर्य की रेखा भी बहुत एक्टिव है थर्टी सेवन और एट के एज से, तो ये मतलब नहीं कि उस एज में सफलता मिलेगी, लेकिन उस एज तक आते आते जीवन में सब कुछ मिल गया होगा जो भी कुछ आपको चाहिए अपने जीवन में। तो अब यहाँ पर आते हैं आपके ओवरऑल पाम के एनालिसिस के ऊपर, तो आते हैं अनदर पाम पिक पे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फिंगर के लेंथ पाम के कंपेरिजन में ठीक है, बहुत ज़्यादा शॉर्ट बहुत ज़्यादा लॉन्ग नहीं है, लेकिन ओवरऑल जो पाम है वो आपका लंबाई में बहुत ज़्यादा है। तो इस कंडीशन में यह एक analytical capacity, observative personality, detailed thinking या detailed analytical, detailed observative personality को रिप्रेजेंट करता है। इस कंडीशन में हर बात के जड़ तक जाना, कुछ ना कुछ सोचते विचारते रहना और बहुत ज़्यादा लॉजिकल वे में थिंकिंग करना या नॉलेज गेन करने की आदत रखने वालों में से होते हैं। एक काम करने के पीछे भी जो जातक दस बार सोचे वो व्यक्तित्व है यहाँ पर आपका। और लिटिल फिंगर की लेंथ यहाँ पर आपकी बिल्कुल इंडिपेंडेंट है बाकी फिंगर से। तो यहाँ पर इसका तात्पर्य यह है कि आप सुन सबके लेंगे, करेंगे अपने मन की और फिंगर के बीच में ऐसे गैप, इंडिपेंडेंट नेचर अप्रोच, मनमोजी किस्म के व्यक्तित्व और अधिक खर्चीले स्वभाव को व्यक्त करता है, इसीलिए पैसा सरलता से हाथ से फिसलता है। लिटिल फिंगर की अगर हम लेंथ को देखें तो वो तकरीबन थर्ड फिंगर के फर्स्ट पॉइंट तक पहुंच रही है। तो कम्युनिकेशन स्किल्स या मार्केटिंग स्किल, वर्क मैनेजमेंट ठीक रहेगा। जो भी काम आप अपने हाथ में लेंगे अपने ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट डाल उस काम को परफेक्टली डन कर पाएंगे और एक समय पर एक से ज़्यादा काम भी ईजिली हैंडल टेकल कर पाएंगे। वहीं फर्स्ट एंड थर्ड फिंगर की लेंथ में हमने, अ, इसके पहले के पाम पिक में देखा कि फर्स्ट फिंगर की लेंथ अच्छी है, इसमें हम देख रहे हैं कि थर्ड फिंगर की लेंथ अच्छी है। तो यहाँ पर ये दिखाई पड़ रहा है कि दोनों की लेंथ में कुछ भी बहुत ज़्यादा फ़र्क है नहीं। तो इस कंडीशन में आप क्रिएटिव भी रहेंगे, सेल्फ मेड पर्सनैलिटी भी आपकी रहेगी सन की फिंगर अच्छी होने के कारण, और सेल्फ रिस्पेक्ट या, अ, एक प्रकार से रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर भी रहेगा। तो बहुत कम उम्र से अपनी जिम्मेदारियां ले लेना, जिम्मेदारियां समझना और पूरा करना ये व्यक्तित्व में होता है। सभी फिंगर में सबसे स्ट्रॉन्ग और स्ट्रेट फिंगर आपकी सैटर्न की है। तो ये कंफर्म करती है कि आप बहुत ज़्यादा मेहनती इंसान हैं। मेहनत, पराक्रम, किसी प्रकार के तप हठ में कोई आपकी कमी नहीं है। इसीलिए आपने जो भी अपने जीवन में ठाना है वो निश्चित रूप से आपको मिलेगा। उसके लिए बिल्कुल आपको चिंता करने की, नकारात्मक होने की ज़रूरत ही नहीं है। फिंगर के ऊपर ऐसी सीधी खड़ी रेखाएं बेहद मित्रतापूर्वक स्वभाव को दर्शाती है, जिसके कारण हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढाल पाने की योग्यता, हर प्रकार लोगों के साथ संबंध अच्छे से निभा पाना, लंबे मधुर रिश्ते निभा पाने की योग्यता, हर परिस्थिति में कैसे भी सकारात्मक रहने की योग्यता भी यह दे देता है। तो इसीलिए आपका जीवन शैली इतना आगे चल के सुधर भी रहा है, क्योंकि ये सारे कॉम्बिनेशन आपका ऑरा क्लीन करेंगे, आपका ऑरा पॉजिटिव करेंगे और सन रेमेडी तो और जीवन में उद्धार प्रगति ही लेकर के आएगा। फिंगर के जो नोट्स है वो यहाँ पर आपके डेवलप ठीक हैं, जो एक स्पष्टवादी किस्म का नेचर देता है, जिसके कारण सीधे स्पष्ट रूप से बातचीत करना या सुनने की आदत भी यह दे देता है। और फेरेंजेस की स्थिति, इंटरनल मार्स की स्थिति ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता ठीक रहेगा। थंब का साइज़ यहाँ पर आपका लॉन्ग है, तो सीखने समझने बातों को याद रखने की योग्यता यानी ग्रेस्पिंग स्किल यह बहुत अच्छी देता है और बहुत तथ्यों के साथ बात को कहने सुनने या बिना सोचे समझे निर्णय ना लेने की आदत भी यह देता है। इसके अलावा यहाँ पर यव का चिन्ह भी है, आलीशान घर का सुख, अच्छा रहन सहन, खान पान, ऐशो आराम भरी ज़िंदगी के साथ जो जातक मटेरियलिज्म में पीक पर जा पाते हैं उनके हाथ में यव का साइन आता है। लेकिन अभी ये डेवलप नहीं है पहली बात तो पूरा, और ओपन भी है। तो इसका तात्पर्य ये है कि कंसंट्रेशन इशू वास्तव में आपको है, फोकस में कमी होने के कारण कंसिस्टेंसी में काम करना मुश्किल हो जाता है। इसके लिए योग, प्राणायाम, ध्यान और किसी भी तरह का रिचुअल फॉलो करने का ही सजेशन दिया गया है। और ये इसीलिए क्योंकि यह सबसे पॉजिटिव और सबसे मेन कॉम्बिनेशन होता है पाम में, जो कंफर्म करता है कि आपका इंट्यूशन भी डेवलप होगा, पीस एंड हैप्पीनेस भी लाइफ में आएगा, ऑरा क्लीन भी होगा, कि, किसी भी तरह की मनोकामना सिद्धि या पूर्ण होगी अगर ये साइन कंप्लीट हो जाता है तो।
तो ये साइन अध्यात्म या धर्म के द्वारा या ध्यान इन सब के द्वारा ही पूरा होता है। जहाँ थंब का जॉइंट पॉइंट है मांसल कम है तो फ्लेक्सिबल नेचर एटीट्यूड होता है। समय परिस्थिति के साथ सरलता से ढल पाने में और दूसरों को माफ़ कर आगे बढ़ पाने में, फ्लेक्सिबल नेचर एटीट्यूड रख पाने में आप जैसे जातक सक्षम होते हैं। पाम का स्ट्रक्चर जब भी रेक्टेंगुलर हो यानी लंबाई में ज़्यादा, तो lots of dream desire ambition देता है। जीवन के प्रति बड़ी सोच अप्रोच होती है। कभी थिंकिंग डिज़ायर ड्रीम से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर पाते हैं। सराउंडिंग से ईजिली इन्फ्लुएंस होते हैं, इसलिए पॉजिटिव सराउंडिंग का सजेशन आपको पहले दिया गया है। जुपिटर के ऊपर जब भी इस तरह की आड़ी रेखा होती है तो धार्मिक, दयालु, आध्यात्मिक और करुणामय किस्म का व्यक्तित्व देता है। दूसरों का तकलीफ समझना और खुद से जितना बन सकता है, तो ये आड़ी रेखा जुपिटर पे होना अच्छा माना गया है पैसों के विषय में भी, क्योंकि ये अनेकों माध्यम से धनार्जन की योगों को निर्मित करता है। सोशल वर्क भी आप जैसे तक करने में इच्छुक होते हैं और वो करने से तो और ही ज़्यादा लाभ होता है, नाम, सम्मान, पद बढ़ना। और ये आड़ी रेखा मैरिड लाइफ देरी से इसलिए क्रिएट करती ताकि आप अपने लाइफ को तब तक बहुत ज़्यादा बैलेंस कर लीजिए, अपने जो जड़ है या बेस है उसको मजबूत कर लीजिए। और अगर आप जैसे जातकों की जल्दी मैरिज भी होती है या रिलेशंस भी अगर पहले रहते हैं तो वो सब सक्सेसफुल नहीं हो पाते इसी कारण से। इसलिए मैरिड लाइफ आपकी अच्छी रहने वाली है बहुत ही। और जब आप खुद एक स्तर पर रहेंगे, आपके पार्टनर एक स्तर पर रहेंगे, तो जो ग्रोथ है वो 300-400 गुना बढ़ कर के जीवन में आता है। तो ये जुपिटर आपका अच्छा है, ये कंफर्म करता है कि आप जिसकी भी मदद करना चाहेंगे जीवन में कर पाएंगे, ईश्वर आपको इतना सक्षम बनाएंगे, तो कहीं से कहीं तक कोई तकलीफ नहीं है। प्रोग्रेस लाइन भी बहुत कम उम्र में ही निकल चुकी है, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षीपन भी है। और स्क्वायर की जहाँ बात कर रहे थे वो स्क्वायर इधर पे बाद में बने, लेकिन इधर पे पहले बन सकता है। तो वो तभी बनेगा जब आपके अंदर उस तरीके की स्किल्स, स्पेशलाइजेशन और ख़ुद के प्रति उतना सम्मान, आत्मविश्वास बढ़ेगा तब। शनि की स्थिति को हम देखें तो यहाँ पर भी आपकी भाग्य रेखा मौजूद होने लग रही है। कुछ छोटी-छोटी और भी बहुत सारी रेखाएं आ रही हैं। तो अनेक प्रकार के, के प्रयत्न, प्रयास या इंटरेस्ट रखना लाइफ में, और अनेक प्रकार से अपॉर्चुनिटी लाइफ में आना, अनेक प्रकार से टेम्परेरी सोर्स ऑफ अर्निंग करना, उसकी जो निशान होती है वो यही होती है। कोई इसकी दिक्कत परेशानी नहीं है, बस जीवन में ये रेखाएं भागा दौड़ी ज़्यादा करा देती हैं। आपके लक लाइन में मरकरी लाइन दो दफ़ा निकला है और सीधे अब सूर्य की रेखा ही कनेक्ट करने वाली है यहाँ पर लक लाइन में। तो जब मरकरी लाइन निकलती है तो उस समय हम कोई ना कोई स्किल को डेवलप कर रहे होते हैं या लर्निंग करते हैं। तो यहाँ पर पहली जो मरकरी लाइन निकली हुई है वो आपके बाईस की उम्र में निकली हुई है और दूसरी जो निकली है वो छब्बीस और सत्ताईस के बीच में निकली है। तो इन दोनों पीरियड में आपने अलग अलग प्रकार के लर्निंग की, लेकिन उन दोनों लर्निंग से बहुत लाभ नहीं दिख रहा है, क्योंकि दोनों ही रेखाएँ आगे चल के रुक गई। फिर उसके बाद आपकी जो लक लाइन है उसकी स्थिति और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और ज़्यादा थोड़ी फैल गई है, लेकिन स्ट्रॉन्ग हो गई है क्योंकि एक सपोर्ट शुक्र से भी आ गया। तो शुक्र का सपोर्ट यानी फैमिली स्पाउस का सपोर्ट बहुत स्ट्रांगली मिल पाता है और ये सारे सपोर्ट कब कब मिलेगा आपको? थर्टी टू थ्री में। और फिर इसके बाद में आपकी लक लाइन और स्ट्रॉन्ग हो गई और अब इसमें सीधे कनेक्शन सूर्य का आएगा। तो सूर्य यानी name fame power position respect ये सारी चीज़ें एक साथ बढ़ेगी अप्रोक्स थर्टी एट के इस तक आते आते तक में। तो लक लाइन की स्थिति कंपेरेटिवली अच्छी है और अच्छी हो रही है। बीच में एक स्टार का साइन आप देखेंगे, ये स्टार का साइन जब भी माइंड लाइन के आसपास होता है तो हंड्रेड परसेंट आप जैसे जातक कोई भी एग्ज़ाम क्लियर करते हैं, अगर कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, अगर ऐसे जातक बिजनेस मैन होते हैं और कोई नया चीज़ लॉन्च करना चाहते हैं तो उसमें सफलता मिल जाती है। अगर ऐसे जातक राइटर्स हैं, कुछ चीज़ लिखना चाहते हैं तो उसमें सफलता मिल जाती है। तो सफलता किस चीज़ से मिल रही है मेनली? दिमाग, अपने खुद के निर्णय, अपने खुद की मानसिकता, अपने खुद की योग्यताओं के बलबूते पर। तो वो चीज़ एक अच्छा है और मंगल इस कारण से पॉजिटिव हो रहे हैं आपके। और मंगल पॉजिटिव हो रहे हैं यानी लाइफ में रोग, ऋण, शत्रु की कमी होना, दुश्मन नहीं टिक पाते फिर सामने, वो कॉम्बिनेशन आ रहा है यहाँ पर। अब इधर भी हम देखें तो इधर भले ही क्रॉसेस के साइन है, लेकिन वो क्रॉसेस के साइन भी पॉजिटिव ही वे क्रिएट कर रहे हैं। जैसे स्क्वायर हो गया, ट्रायंगल हो गया, देन आफ्टर एक फिश सिंबल हो गया, लेकिन ये सारे साइन एक ही जगह आ गए हैं और क्रिस क्रॉस कर रहे हैं, इसलिए स्ट्रगल बढ़ा रहे हैं, अपने अच्छे रिजल्ट्स नहीं दे पा रहे अभी भी। तो इसके लिए हम इसी का रेमेडी करेंगे ताकि बेफिजूल के हर्डल, ट्रबल, स्ट्रेस, वरीज या जो अननेसेसरीली जो प्रोसेस होते हैं वो सारी चीज़ें यहाँ से हट सके, ताकि फोकस, डेडिकेशन, क्लैरिटी और अचीवमेंट आपके अपने काम के प्रति हो सके ईजिली। जब भी सैटर्न एंड सन के मिड में इस प्रकार की लाइन होती है तो इसे विद्या रेखा कहते हैं। दूसरों को एडवाइस, सजेशन, गाइडेंस अच्छा देते हैं तो अपना ज्ञान दूसरों के काम अच्छा आ सकता है और आता ही है। अपने लिए कम मेहनत होती है, दूसरों के लिए ज़्यादा हो जाती है। इसके अलावा जो मरकरी माउंट है वो थोड़ा दबा हुआ है तो हमेशा ये शिकायत रहेगी आपके अंदर कि आप समय पर निर्णय नहीं ले पाते, समय पर अपनी बात नहीं कह पाते, वार्तालाप खत्म हो जाता है, समय बीत जाता है तो बहुत अच्छे ख्यालात आएंगे अपने बात को कहने के लिए। लेकिन इस तरीके का मरकरी जिसमें मल्टीपल्स लाइन हो, अट्रैक्टिव नेचर, पर्सनैलिटी उम्र से कम व्यक्ति को दिखाता है, लोगों को बांधे रखने की सक्षमता, अपनी बात मनवाने की योग्यता, कन्विंस, अट्रैक्ट और अपने बातों से प्रेरित प्रभावित करने की योग्यता ये देता है। अकाउंटेंसी में भी आप इसीलिए क्योंकि आपका मरकरी इतना पॉजिटिव है, तो इस कंडीशन में calculation, reasoning, language knowledge, finance, ये सारी चीज़ें अच्छी देखने को मिलती हैं। लेकिन क्या हुआ, सूर्य अच्छा है लेकिन क्लैरिटी नहीं है, और जुपिटर वैसे ही बहुत अच्छे हैं, तो अपने खुद के एक प्रकार से खर्चे उठाने के लिए या फिर अपने आप को बिजी रखने के लिए या अनदर रीजंस के लिए भी मरकरी लाइन पहले ही डेवलप हो गई, लेकिन आधी अधूरी डेवलप है। तो आपने चीज़ें तो सीखी लेकिन परमानेंटली पॉजिटिवली नहीं सीखी, तो उस कारण से ज्ञान तो है लेकिन प्रोमिनेंट नहीं है, आधा अधूरा दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा जो हृदय रेखा है वहाँ से जब रेखा नीचे की तरफ आती है तो ये मातृभक्त बनाती है, माता पिता के प्रति सेवा भाव अच्छा देखने को मिलता है। और हृदय रेखा यहाँ से आपके सीधे निकलते हुए जुपिटर को ही टच कर रही है, जो वर्कोहॉलिक, ऑनेस्ट, लॉयल और इमोशनल टाइप के नेचर पर्सनैलिटी को भी रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर ये कॉम्बिनेशन आपको बहुत ज़्यादा विश्वासी बनाएगा। विश्वासी यानी लोग आपके ऊपर आंख बंद कर विश्वास कर पाएंगे, आपका व्यक्तित्व या कैरेक्टर ऐसा रहने वाला है। और हार्ट लाइन की स्थिति ओवरऑल ठीक है, तो किसी तरह का मेजर हेल्थ इशू आपको नहीं आएगा। माइंड लाइन का कॉम्बिनेशन मंगल से भी शुरू हुआ, तो पहले बहुत ज़्यादा जल्दबाजी हड़बड़ी थी, हर चीज़ को पाने की तमन्ना बहुत जल्दी ही रहती थी या जल्दी जल्दी में काम करने की आदत होती थी। धीरे धीरे सब्र आया और सब्र और बढ़ेगा, इसलिए सफलता और अच्छे से आपको मिल पाएगी। माइंड लाइन लॉन्ग है, थोड़ी डिक्लाइन है, तो इमेजिनेशंस भी ये इम्प्रूव करेगा। और माइंड लाइन के ऊपर यहाँ पर भी हम देखें तो इधर भी कुछ अनदर प्रोग्रेस लाइंस आ रही हैं इस तरह से। ये जितने भी हैं ये सब आपकी मेंटेलिटी को और पॉजिटिव ही करके आपको ऊपर की तरफ उठाएगी, तरक्की दिलाएगी। तो यहाँ पर सबसे पेनफुल या स्ट्रेसफुल सिचुएशन दो दफ़ा आ रहा है जीवन में आपके, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है। ये समय आपके जीवन का अप्रोक्स थर्टी से लेकर के अप्रोक्सीमेटली थर्टी वन के आसपास में है पहला, और दूसरा है यहाँ पर थर्टी थ्री से थर्टी फाइव के मिड में, और तीसरा है यहाँ पर आपके फोर्टी टू से फोर्टी फोर के मिड में। थोड़ा सा प्रेशर या बर्डन मेंटल लेवल पे ज़्यादा रहेगा। इसके अलावा लाइफ लाइन के फ्लो में हम देखें तो लाइफ लाइन का फ्लो अच्छा है, सेल्फ मेड लक लाइन निकली हुई है। ये क्यों निकली है? इसीलिए निकली है क्योंकि अपने एफर्ट से सफलता मिल जाएगी इस उम्र तक आते आते। तो ये समय है आपके जीवन का करेक्ट थर्टी फोर और थर्टी फाइव के मिड का। तो इस समय सफलता भी मिलेगी, लेकिन इस समय तक आते आते अधिकतर डिज़ायर आपके कंप्लीट हो चुके होंगे, उसको ये दर्शा रहा है। और फिर लाइफ लाइन थोड़ी बिखर रही है तो लाइफ में एनर्जी बहुत ड्रेन होगी आपकी, मतलब भागा दौड़ी, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ज़्यादा रहने वाली जीवन में, और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने में आपको मज़ा भी आने वाला है। बाहर की तरफ रेखा झुकी हुई है तो बर्थ प्लेस से दूर ट्रैवल बहुत ज़्यादा होना और सेटलमेंट भी होने के चांसेस अच्छे हैं। एक ही नहीं, बहुत लोगों का अलग अलग प्रकार से सहयोग जीवन में मिलते रहेगा, इसलिए मल्टीपल यहाँ पर आपकी सपोर्टिव लाइन्स अवेलेबल है। अधिक चिंता करने से बचना चाहिए। नीम का पेड़ आप लगाइए मंगलवार को छोड़ के कभी भी। हनुमान चालीसा भी कर सकते हैं, हनुमान जी के मंदिर में दिया जला सकते हैं, उनको भोग चढ़ा सकते हैं।
और इस कंडीशन में कि कुछ भी हो लेकिन थोड़ा बहुत भी समय अपने लिए निकालिए, उस समय पर आप मेडिटेट करिए, सांसों पे ध्यान दीजिए या कोई भी फिजिकल एक्टिविटी करिए। इन सारे रेमेडी में आप अगर एक भी कर जाते हैं तो आपके मंगल की स्थिति अच्छी होने लगेगी। तो इस कंडीशन में बेचैनी, हड़बड़ी, जल्दबाजी ख़त्म होगी, कन्फ्यूज़न, स्ट्रेस, वरीज ख़त्म होगा, क्लैरिटी, डेडिकेशन काम के प्रति और फोकस इंक्रीज हो जाएगा। शुक्र के ऊपर आड़ी रेखा आपकी इसलिए ज़्यादा है क्योंकि आप किसी को भी लेकर के जजमेंटल बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, इसलिए आपका रिलेशनशिप भी अभी तक कहीं ना कहीं टिक नहीं पाया क्योंकि गलतफहमी, मिसअंडरस्टैंडिंग, मिसकम्युनिकेशंस या एक तरह एक, एक तरीके से बहुत ज़्यादा पार्टनर या अपने कलीग के ऊपर हक जमाना या फिर उनके अंदर परिवर्तन करने की कोशिश करना। तो शुक्र पे आड़ी रेखा अधिक चिंतन मनन, ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग के कारण भी आता है। तो जो व्यक्ति जैसा उसको वैसे ही एक्सेप्ट करिए, व्यक्तियों में चेंजेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हर चीज़ के प्रति सराहना रखिए, दो तरीके का नज़रिया होता है, अपने नज़रिए को पॉजिटिव ही रख लीजिए। शुक्र आपके पीस, हैप्पीनेस और सारे प्लेजर की फुलफिलमेंट इमीडिएटली देना शुरू कर देंगे, क्योंकि शुक्र खराब नहीं है लेकिन आड़ी रेखाएं अधिक चिंताएं देती है तो घर परिवार से भी तकलीफ आने लगती है। केतु की स्थिति बिल्कुल सम है और चंद्र की स्थिति पर क्रॉस का साइन है। तो जब अननेसेसरीली फियर होता है, डाउट्स होता है, किसी भी तरह का बेफिजूल का भय, चिंता या रेस्टलेसनेस होता है तो ये साइन आता है। शिव जी की किसी भी तरह से आराधना करना या शिवलिंग पर अभिषेक करने से ही ये इशू खत्म होना शुरू होता है। आप एक अलग ही तरह का सुकून इस रेमेडी को करते हुए पाएंगे। और लेफ्ट हैंड में देखें तो यहाँ पर चंद्र के ऊपर किसी तरह का नेगेटिव साइड नहीं है, तो कहीं ना कहीं बेचैनी आपकी जो है वो बाहर की तरफ है और हल्का सा क्रॉस इधर भी है, तो इन्हीं सब कारणों से नकारात्मक सोच भी आपका होता जा रहा है। इसको जल्द से जल्द ठीक कर लीजिए क्योंकि ये अभी डेवलप हुआ, प्रोमिनेंट नहीं हुआ। प्रोमिनेंट हो जाएगा तो बहुत लंबा टिकेगा, ये आदत में आ जाएगा तब ये, तो उसको आदत नहीं बनने देना है। इस तरह की आड़ी रेखाओं को विया लाइसविया कहा जाता है। किसी भी तरह का एडिक्शन दे सकती है, तो गलत संगत आदत लोगों से दूर रहने का सजेशन दिया जाता है, लेकिन ये लेफ्ट हैंड में है तो इसका उतना नेगेटिव असर नहीं आएगा। एक्टिव हैंड में होती तो प्रॉब्लम देती। माइंड लाइन में विभाजन हुआ है तो आप क्रिएटिव ऐसे थिंकिंग आने वाले एक साल के अतिरिक्त ही करने वाले हैं और वो क्रिएटिव थिंकिंग आपको सफलता दिला देगी। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। इधर भी जो स्टार का साइन है वो भी करेक्ट थर्टी एट में ही बना हुआ है। तो ये स्टार का साइन गॉड गिफ्टेड साइन होता है। जब बहुत ही अचानक से बेहतरीन लाभ होना हो तो star, fish symbol, triangle, rectangle ऐसे साइन आ जाते हैं। तो आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपके बहुत काम है। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।